नमस्कार दोस्तों, Pooja designs and stiching में आपका स्वागत है। ब्लाउज की इस डिज़ाइन का वीडियो आपके साथ शेयर करने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को Like Share ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ये देखिए, मैंने जो लाइनिंग है उस पर Matka gala पेस्टिंग पेपर पर काट कर पहले ही इस पर चिपका लिया है और ये मैन फैब्रिक पर इसको इस तरीके से रखते हुए अच्छे से मैं पिन सेट कर लूँगी और नेक पर और कमर पट्टी पर यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे, फिर उसको पलट लेंगे। तो ये देखिए मैं नेक पर यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ और ये नेक पर हमारी किनारे पर सिलाई कंप्लीट हो जाती है। और अब हम इसको पलट लेंगे और पलटने के बाद ये देखिए पहले मैं नेक को कट कर देती हूँ यहाँ से और फिर छोटे छोटे हम यहाँ पर कट लगा देंगे, इससे अच्छे से पलटा जाएगा। छोटे छोटे नोचेज पूरे नेक पर हमें यहाँ पर लगाने हैं। अब हम इसको पलट लेंगे। अच्छे से किनारे को नाखून से प्रेस करते हुए एक किनारे वाली सिलाई हम यहाँ पर लगा लेंगे। तो ये देखिए मैं यहाँ पर किनारे वाली सिलाई लगा रही हूँ। अच्छे से कपड़े को सेट करते हुए जाएं और किनारे की सिलाई लगाते हुए जाएं। आप चाहें तो नेक पर यहाँ पर पाइपिंग भी लगा सकते हैं, पर मैं डायरेक्ट यहाँ पर लेस से डिज़ाइन बनाने वाली हूँ तो पाइपिंग की कोई यहाँ पर आवश्यकता नहीं है। और पेस्टिंग पेपर मैंने यहाँ पर यूज़ लिया है तो क्या नेक भी यहाँ पर चौड़ा या फैलेगा नहीं। ये देखिए मैंने चारों तरफ सिलाई लगाकर इसको पूरा जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको काट दिया, पीछे की डार्ट भी मैंने यहाँ पर लगा ली है। अब अब इसको सेंटर से मोड़कर ये देखिए सेंटर लाइन एक ड्रॉ करते हैं बीचों बीच और सेंटर लाइन के दोनों साइड डेढ़ डेढ़ इंच का निशान लगा देंगे। ये देखिए डेढ़ इंच पर मैं ये इधर और डेढ़ इंच इधर दोनों साइड। अब मैंने ये लेस ली हुई है क्योंकि साड़ी इसी कलर की है तो मैं साड़ी के कलर की लेस यहाँ पर लगाने वाली हूँ। तो पहले तो राउंड नेक पर से इसको लगा लेंगे हम लेस को पूरी को।
बिल्कुल किनारे से सट के लेस को लगाएँ। किनारे का जो फैब्रिक है वो पूरा हमारा यहाँ पर लेस के नीचे कवर होना चाहिए, दिखाई नीचे से कोई भी हमारा जो फैब्रिक है किनारी दिखाई नहीं देनी चाहिए, इसलिए अच्छे से सेट करते हुए ही इसको लेस को अटैच करें। ब्लाउज में आप इस तरीके की लेस का यूज करें जो आसानी से घूम जाती हो और पतली चौड़ाई में वो थोड़ी कम हो। चौड़ी लेस ब्लाउज में हम लोग जब यूज करते हैं तो उसमें झोल आ जाता है और वो फिनिशिंग हमारी ख़राब हो जाती है, इसलिए जिसकी चौड़ाई कम हो इस तरीके की लेस आप यूज़ लें। तो ये देखिए मैंने किनारे पर पूरी पर एक बार लेस को अटैच कर लिया है। साड़ी का कपड़ा है ये, शिफॉन में काफ़ी सॉफ्ट कपड़ा होता है, तो इसको क्या है कि थोड़ा सा अच्छे से एडजस्ट करते हुए हमें चलना पड़ता है। हार्ड कपड़ा होता है या मोटा कपड़ा होता है तो उस पर तो ऑलरेडी फिनिशिंग हमारी आ जाती है। तो ये देखिए अब हमने डेढ़ इंच की लाइन जहाँ पर ड्रॉ की है फर्स्ट वाली, ये देखिए ऐसे घुमा लेंगे हम इसको और इस तरीके से पूरी कमर पट्टी पर भी हम इसको लगा लेंगे। और इसी तरीके से हमें दूसरी साइड भी लेस को लगाना है। जब हम दूसरी साइड लेस को लगाते हैं तो इस बात का आप ध्यान रखें कि उसको शोल्डर से ना लगा के कमर की साइड से स्टार्ट करें। एक साइड हमारी शोल्डर से स्टार्ट होती है और दूसरी साइड कमर की साइड से। तो इस तरीके से क्या है कि ब्लाउज में लेस का बैलेंस बना हुआ रहता है और लेस पे भी झोल नहीं आता और ब्लाउज का कपड़ा इधर उधर तिरछा वगैरह बिल्कुल भी नहीं होता। खासकर सॉफ्ट कपड़े में आप इस तरीके से ही लेस लगाएं। तो ये देखिए लेस लगा लग चुकी है मेरी और मैं ये मैंने तीन इंच चौड़ी एक पट्टी ली हुई है, तो मैं इसके यहाँ पर फ्रिल बनाऊंगी। ये देखिए मैं इसको डबल फोल्ड करके पलट लूँगी और बीच में हम यहाँ पर एक छोटी सी फ्रिल अटैच करने वाले हैं। आप चाहो तो यहाँ बो भी बना के लगा सकते हैं या फिर कोई रेडीमेड फ्लावर वगैरह जो भी आते हैं वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो मैं क्या साड़ी ब्लाउज के पीस में से ये पट्टी काट कर इसको पलट लूँगी और फिर इसकी फ्रिल बनाकर उस पर मोती अटैच कर लूँगी।
अब ये देखिए इसको हल्के से यहाँ पर पलट के पेन से, स्टिक वगैरह किसी से भी आप यहाँ पर इसको पलट लें। इस तरह की चौड़ी पट्टियाँ आसानी से पेंसिल से इस तरीके से पलटी जाती हैं। ये देखिए अब मैं यहाँ इसकी फ्रिल बना लूँगी। आप चाहें तो एक बार इसकी प्रेस भी कर लें। कपड़ा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है तो वो क्या है कि उठ जाता है, तो इस तरीके से कपड़े होते हैं तो वो आप पहले उन पर प्रेस कर लें। दोनों फ्रिल को मैं अपोजिट साइड से, ये देखिए एक राइट साइड और एक रॉन्ग साइड, दोनों साइड से हमारी करके मैंने ये छोटी सी फ्रिल यहाँ पर बनाई है। और ये देखिए मैं इसको बिल्कुल सेंटर में अटैच कर लूँगी।
गाँव है आता है ना ऑफलाइन शेयर का ऑफलाइन शेयर होने के बाद वो गाँव शेयर हो जाता है तो लिस्ट ऑफलाइन आती रहती है।
जहाँ हमारी बिल्कुल सेंटर लाइन है उसी के ऊपर हमें यहाँ सिलाई लगानी है।
हाँ एक एक पड़ता है बीसी
ये देखिए नीचे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको मैं नीचे की साइड पलट दूँगी। फ्रिल के साथ पलटते हैं तो वो क्या है जो कट है उसका दिखाई देता है, इसलिए मैंने उसको नीचे साइड पलट दिया है। और अब इसमें मैं तीन चार जो भी फ्रिल पर गोल्डन कलर के मोती अटैच कर लूँगी। और इस तरीके से ये ब्लाउज का हमारा फाइनल लुक आ जाएगा। तो ये देखिए मैं मोती यहाँ पर अटैच कर रही हूँ हाथ की सुई से। और ये देखिए हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई। अगर डिज़ाइन आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.